सुधांशु जी, आप भी उसी Rajya Sabh से सांसद हैं, ये तनातनी कहां तक पहुंच रही है? आप देख रहे हैं कि सभापति के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने की मांग, उनका कहना है कि आप विपक्ष की आवाज को म्यूट करना चाहते हैं। एक बार Jaya जी ने कहा कि आपका टोन मुझे सही नहीं लग रहा, उसके बाद तो उनको हम लोग सुन ही नहीं पाए।
देखिए, मैं Jaya जी की बात का तकनीकी जवाब और इस पूरा परिप्रेक्ष्य में जो आपने कहा विपक्ष का, दोनों जवाब देता हूं।
हाँ,
देखिए, Jaya जी इस देश की बहुत प्रतिष्ठित कलाकार हैं, परंतु यह भी एक फैक्ट है कि Rajya Sabh में जो आपका ऑफिशियल नाम लिखा जाता, हम लोग पास यह तक आता, आप स्पेलिंग चेक कर लीजिए, आपकी स्पेलिंग में तो कोई चेंज नहीं है। और मैं आपको एक और बताऊं, संयोग से अभी अप्रैल में जो Rajya Sabh में जिसमें वो दोबारा उनका चयन हुआ, उस समय मैं भी था। काउंटिंग के समय Jaya जी नहीं थी, उनके प्रतिनिधि रहे होंगे। एक एक वोट निकाल के बताया जाता है, यूं निकाल के सबको दिखाया जाता है, और उसमें हर बार बताया जा रहा था Jaya अमिताभ बच्चन, तो उनके प्रतिनिधि को आपत्ति करनी चाहिए थी। जब उनको सर्टिफिकेट मिला उत्तर प्रदेश विधानसभा से, उस पर लिखा हुआ Jaya अमिताभ बच्चन, आपत्ति करनी चाहिए थी। तो आपने जब आपत्ति, और फिर जब शपथ ली, फिर नोटिफिकेशन, गजट नोटिफिकेशन होता है Rajya Sabh का, उस पर लिखा Jaya अमिताभ बच्चन, तो अब आपत्ति, इसका मतलब किसी दूसरे कारण से है। और दूसरा मैं कह रहा हूं, ये जो कहने का प्रयास किया जाता साहब पति का नाम है, पहला तो उनका लिखा है, ये भारत में परिवार के बीच में झगड़ा करवाने का चक्कर है, वरना कोई नहीं कहता नरेंद्र दामोदर दास मोदी में पिता का नाम है तो प्रॉब्लम है, मोहनदास करमचंद गांधी में पिता का नाम है तो प्रॉब्लम है, भीमराव रामजी अंबेडकर में पिता का नाम है तो प्रॉब्लम है, नितिन जयराम गडकरी में पिता का नाम है तो प्रॉब्लम है। क्योंकि यहां इसलिए नहीं बोला, उसमें जेंडर का टकराव नहीं है, क्योंकि कोई किसी का पिता है तो कोई किसी का पुत्र भी होगा, मगर यहां पे लड़ाई करवानी है इसलिए होता। अब दूसरा तथ्य जो उन्होंने तकनीकी दृष्टि से गलत बोला, उन्होंने कहा उपराष्ट्रपति से, सभापति से, आप हमारे कुलीग हैं। उन्हें साफ समझना चाहिए, लोकसभा का स्पीकर पार्लियामेंट के मेंबर्स के बीच में से चुना जाता है। आप उसके लिए कह सकते हैं आप कुलीग हैं, आप चेयर पे हैं। Rajya Sabh का चेयरमैन Rajya Sabh के एमपीज के बीच में नहीं होता है। He is the vice president of India. तो यह बात टेक्निकली आप प्राइम मिनिस्टर के लिए कह सकते हैं आप हमारे कुलीग में हैं, आप अलग हैं, but president and vice president are constitutionally totally different. तो यह बात फैक्चुअली रॉन्ग हो गई। अब दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं, उस पर मैं टिप्पणी नहीं करना चाहता कि उन्होंने कहा कि उन्हें भावभंगिमा नजर आ रही है और उनके एक्सपर्टीज पे, वो विषय अलग है। ये हो क्यों रहा है? आपने देखा कल टीएमसी के जो लीडर हैं, मतलब leader of the parliamentary party Derek O'Brien ने जिस टोन एंड टेनर में उपराष्ट्रपति से बात की, हाथ पटक पटक के, उपराष्ट्रपति को बहुत बुरा लगा और कुछ समय के लिए वो छोड़ के चले गए। उससे पहले आपने देखा मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने बिना किसी विषय के, बिना किसी कारण से घनश्याम तिवारी जी माफी मांगे और ये और वो, उससे पहले आप लोकसभा में देख चुके हैं। तो फैक्ट क्या है, इस समय विपक्ष के अंदर क्या हो गया है, जब से थोड़ा सीट बढ़ गई है ना, तो गर्मी इतनी ज्यादा आ गई है कि उनको यह दिखाना है सारी पार्टियों को एक दूसरे से ज्यादा होड़ लगी है कि कौन बीजेपी खिलाफत ज्यादा करता नजर आए। तो खड़गे जी खड़े होंगे तो डेरेक ओब्रायन कहेंगे मैंने उससे ज्यादा करके दिखा दिया, तो समाजवादी पार्टी कहेगी हमने ज्यादा करके दिखा दिया। तो एक लाइन में कहूं, ये संसद में सारा बवाल इसलिए हो रहा है कि विपक्ष का स्लोगन ये हो गया है कि कोई सूरत बदले ये मेरा मकसद नहीं है, मेरा मकसद है कि हर कदम पे हंगामा होना चाहिए और मेरा हंगामा मेरे इंडी गठबंधन के साथी से ज्यादा होना चाहिए।
ठीक है, चूंकि चूंकि आपके समर्थन से Jaya Bachchan जी वहां पर ऐसे प्रश्न करके इनके बाद उसके बाद आपके पास आऊंगी। देखिए, लड़ाई की शुरुआती जो डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन शुरू हुआ उस वक्त हरिवंश जी थे इस सीट पर, और ये उन्होंने affidavit to be filed by candidate along with nomination paper before the returning officer, इसमें उन्होंने खुद अपना नाम डाला है, आई बच्चन Jaya अमिताभ। अब इसको हथियार बनाना कि चेयर पे जो व्यक्ति है वो मुझे टारगेट करने के लिए कह रहा है, क्या ये गलत नहीं है? दूसरा, उपराष्ट्रपति Rajya Sabh में सभापति होते हैं तो वो कोलीग नहीं हो सकते एक सांसद के। तीसरा प्रश्न, क्या ये टकराव की स्थिति जो बन रही है, मैं नहीं, मैं ये कहने वाली कोई नहीं हूं कि एकदम फेयर तरीके से आप सीट पर जो भी बैठ रहा है वो बातों को सुन रहा है, लेकिन क्या बात थोड़ी हद से ज्यादा बिगड़ गई है जिस तरह से टारगेट किया जा रहा है सीट को, चेयर को?
अंजना जी, दिक्कत क्या है? दिक्कत इसलिए है कि भारतीय जनता पार्टी को 10 साल से तानाशाही चलाने की आदत थी, और तानाशाही किस प्रकार चल रही थी आपने देखा था। डेढ़ सौ सांसदों को एक साथ निलंबन करके एक मुस्लिम अल्पसंख्यक समाज के सांसद को किस प्रकार के अमर्यादित भाषा इसी 10 साल के आदरणीय मोदी जी के कार्यकाल में हुआ है। आपने देखा, आपने देखा होगा आदरणीय मोदी जी किस प्रकार की भाषा का इस्तेमाल करते हैं संसद में। आपने देखा, दीदी ओ दीदी, सुपर्णखा, कांग्रेस की विधवा, जर्सी गाय, 500 करोड़ की गर्लफ्रेंड, ये निश्चित तौर पे वो कहने का काम करते हैं। ये क्या मैं पूछना चाहता हूं, ये सब देश के युवा हैं, ये देश का भविष्य है। माननीय प्रधानमंत्री जी से आप ऐसी आशा करते हैं? माननीय प्रधानमंत्री जैसे हमारे परिवार के मुखिया, हमारे पिताजी होते हैं, ऐसे इस देश के जो पर, परंपरागत संवैधानिक पोस्ट है उसमें हमारे पिता की भूमिका में होते हैं, हमारे अग्रणी होते हैं। क्या देश उन नौनिहाल हमारे क्या पाठ सीखेंगे माननीय मोदी जी से? ये देश जानना चाहता है आपके चैनल के माध्यम से। पुनः अब जिस विषय पे आपने आज मुझे बताया है, आप एक महिला है, पत्रकार है, सबसे पहले आप एक महिला भी है। यहाँ पर भी हमारी बहुत सारी बेटियां बैठी हैं, मेरी बेटियों की उम्र की हैं, बेटियां बैठी हैं। मैं पूछना चाहता हूं, क्या, क्या, क्या नारी शक्ति को अपनी बातों को मजबूती से रखने का अधिकार नहीं है? क्या उस पर केवल इसीलिए प्रश्न चिन्ह लगाया जाएगा कि वो महिला है? और जब रा, राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी ने कहा हमारे ए फॉर अगड़ा भी है, ए फॉर आधी आबादी भी है, उसको प्रतिनिधित्व देकर उन्होंने कोई गलती करी है क्या? माननीय Jaya Bachchan जी को क्यों प्रतिनिधित्व दिया? क्योंकि वो आधी आबादी का नेतृत्व करते हैं। और अभी माता प्रसाद पांडे को हमने विधानसभा अध्यक्ष बनाया क्योंकि उन्होंने कहा पीडीए में मैं मैं सर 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 एक सेकंड, मैं मैं सर मैं सर बहुत सम्मान करता हूं आपका और कभी मैं आपको इंटरप्ट नहीं करता।
उसके बाद ही एफ और अगड़ा हो गया। सॉरी सॉरी, जी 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 जी।
और पीडीए का मतलब उन्होंने बोला पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक समाज, इसके साथ अगड़ा भी है और आधी आबादी भी, हम लोग सबको साथ लेके चलने का प्रयास करते हैं।
तो उनको महिला होने के लिए किसने टारगेट किया? महिला होने की वजह से?
मैं मैं उसी विषय पे तो आ रहा हूं, मैं उसी विषय मैं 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 विषय पे आ रहा हूं।
नहीं नहीं, जो लिख के लाए खाली वही पढ़िएगा सर, इधर भी तो जवाब दीजिए। नहीं नहीं, विषय यही है कि उनको आपने कहा महिला होने की वजह से टारगेट किया, क्या कहा उनको महिला होने की वजह से?
महिला होने के नाते लगातार जिस प्रकार अशोभनीय टिप्पणियां विपक्ष की ओर से होती है, मैं आपको एक उदाहरण दे रहा हूं, मैं एक मैं एक उदाहरण दे रहा हूं, मैं एक उदाहरण दे रहा हूं।
विपक्ष की ओर
विपक्ष के नेता को या आप ये बोलेंगे कि आपके ओर से देश में अराजकता फैल रही है, कौन कह रहा है? भारतीय जनता पार्टी के लोग कह रहे हैं मल्लिकार्जुन खड़गे को। मैं कहना चाहता हूं मैडम, मैं इंटरनेशनल रिलेशन का स्टूडेंट हूं, जो लॉ के छात्र होंगे वो समझते होंगे। मैं आपसे कहना चाहता हूं ये देश की सुरक्षा का मामला हो जाता है जब आप ये कह देते हैं कि विपक्ष के नेता को कि देश में अराजकता फैला रहे हैं। क्या आप प्रूफ दे पाएंगे कि वो देश में क्या अराजकता फैला रहे हैं? ये किस प्रकार का माहौल इस देश में चल रहा है? भारतीय जनता पार्टी किस प्रकार का माहौल फैलाना चाहती है?
ठीक है,
एलओपी को इस तरह का इस तरह का ट्रीटमेंट आप करेंगे?
ठीक है, आलोक जी बोल रहे हैं, उसके बाद से सुधांशु जी की बारी रहेगी। आलोक जी, सवाल यह है कि देखिए दो फैक्ट्स हैं। एक फैक्ट तो यही है कि उन्होंने खुद अपने एफिडेविट में अपना नाम जया अमिताभ बच्चन लिखा है, तो उसमें इसको हथियार बनाना सीट कुर्सी के खिलाफ, चेयर के खिलाफ, ये सही नहीं है। कम से कम सामान्य ज्ञान यही बताता है, अगर है तो आप समझाइएगा।
देखिए,
और दूसरा वही कि कॉलीग तो है नहीं आपके उपराष्ट्रपति। तीसरा, क्या कुर्सी पर उंगली उठाकर ही अपनी बात कही जा सकती है?
तीन सवाल आपके आए। सबसे पहला सवाल तो यही है कि क्या नाम के ऊपर किसी तरह की आपत्ति हो सकती है? अगर एक महिला चाहती है कि उनके पति का नाम बार बार इस तरह से ना बुलाया जाए, एफिडेविट में नाम है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है, मैं समझता हूं कि अवॉइड भी किया जा सकता था। और केवल उस वजह से कि नाम अमिताभ जी का जोड़ दिया गया, केवल उस वजह से नहीं हुआ। पूरा सेंटेंस सुनिए, उन्होंने कहा मैं कलाकार हूं, मैं भावभंगिमा भी समझती हूं और मैं एक्सप्रेशंस को पूरा फेशियल बॉडी लैंग्वेज को भी मैं समझती हूं कि किस तरह से और क्यों लिया जा रहा है। असली मुद्दा वहां पर है। उन बिल्कुल मैं मानता हूं। दूसरा जो बिंदु है आपका कि संवैधानिक तौर पर कुलीग नहीं कह सकते, वो उपराष्ट्रपति के पद पर है, चेयरमैन है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं। लेकिन इसके साथ साथ एक राय यह भी है कि वो हेडमास्टर भी नहीं। बैठ जाइए, you sit down, you sit down. Kharge ji को साफ कह रहे हैं आप, you want to destabilise the nation. एक उपराष्ट्रपति को क्या यह शोभा देता है कि आप कहें कि डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं? बिल्कुल वो कुलीग नहीं है, लेकिन वो हेडमास्टर भी नहीं है कि हर आदमी को बैठा देंगे, हर आदमी को कहेंगे तुम भी बैठ जाओ, तुम भी बैठ जाओ, माइक बंद हो जाएंगे, संसद के यहां पर बोलने की अनुमति नहीं दी जाएगी, किसानों को अंदर पार्लियामेंट में आने से रोका जाएगा। और आप तो पत्रकार हैं, पत्रकारों को एक कमरे में ठूस दिया जाएगा।
टीस बहुत सारी हैं इस बार। टीस इस बार की ये है कि इस बार जो हथियाई हुई सरकार देश के अंदर चल रही है, जनता ने जो आईना दिखाया कि इलेक्शन कमीशन और तमाम संस्थाओं के ऊपर जो तमाम सवाल उठे, ये हथियाई हुई सरकार है और तमाम केसेस उसी संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट और तमाम कोर्ट्स में चल रहे हैं। हथियाई हुई सरकार में आज दो पद हैं वहां पर संसद के अंदर, एक स्पीकर है, एक चेयरमैन साहब है। हम कहते हैं आप दोनों दल से ऊपर हैं। जो आप कह रहे थे कि इंडी गठबंधन के तमाम दलों में होड़ लगी हुई है, मुझे लगता है होड़ स्पीकर और चेयरमैन में लगी हुई है दोनों में, कि कौन दिखाए कि मैं मोदी जी के कितना क्लोज हूं, कौन दिखाए कि मैं बताऊं मैं सरकार का कितना पक्ष ले रहा हूं, मैं कितना बीजेपी का पक्ष ले रहा हूं। अगर एक किसान वहां पर जाकर बाइट दे देता है तो स्पीकर महोदय को दिक्कत हो जाती है, लेकिन तमाम अभिनेत्रियां वहां पर संसद में खड़ी होकर जब वहां पर बयान देती हैं तब उनको दिक्कत नहीं होती है। यहां पर एक शब्द कोई गलत बोल देता है तो उसके ऊपर हम एक्शन लेंगे, क्योंकि संसद के अंदर किसी कोई न्यायालय में नहीं जा सकता है। डेढ़ डेढ़ सांसदों को आप बर्खास्त करके आप किस तरह से आपने बिल पास कराए, लेकिन दिक्कत यह है, टीस अब यह है कि वो जो पहले भाषा थी ना, एक अकेला सब पर भारी, अब वो नहीं हो पा रहा है। आज चेहरा मुरझाया हुआ है। आज वक्फ बिल को, बिल को, वक्फ बोर्ड के बिल को जेपीसी को भेजना पड़ रहा है। इसी जेपीसी की हम मांग करते थे कि आप राफेल पर जांच कराइए, तमाम चीजों पर, कहीं कभी नहीं हुआ। आप अपने सांसदों को कुछ भी कह देते थे, बात मणिपुर की होती थी, आप कहते थे एक अकेला सब पर भारी। आज वो चीज नहीं चल पा रही है। दिक्कत यह है कि बीजेपी और बीजेपी के मंत्री कोई जवाब नहीं दे पा रहे। दुर्भाग्य है इस देश का कि पहली बार हो रहा है कि दर्जनों रेल की घटनाएं होती हैं और रेल मंत्री अपनी पीठ थपथपाते हैं, था वहां पर सारे सांसद ऐसे ऐसे कर रहे हैं। ये संसद का हाल हो गया। एनएचएआई मिनिस्टर से पूछा जाता है कि नेशनल हाईवे के मापदंड क्या है, किस हाईवे को आप नेशनल हाईवे कहते हैं, तो वो यहां से वहां, वहां से वहां भागते हैं। आज इनको जवाब नहीं सूझ रहे।
हम्म
1200 करोड़ रुपए की संसद में 100 रुपए की बाल्टी लगाकर संसद की इज्जत को बचाना पड़ रहा है। आज भ्रष्टाचार गली गली मोहल्ले मोहल्ले बहता हुआ दिखाई दे रहा है। आज जवाब नहीं दिया जा रहा है। पुल गिर रहे हैं, रेल एक्सीडेंट हो रहे हैं और तमाम जो आप लिंक देखेंगे, या तो वो कंपनियां जिन लोगों की हैं वो भाजपा से लिंक, लिंक है, या वो गुजरात की कंपनियां हैं, या वो कहीं ना कहीं आरएसएस बैकिंग की कंपनियां हैं, या वो वो कंपनियां हैं जिन्होंने इलेक्ट्रोल बॉन्ड में बीजेपी के यहां पर पूरा धन दिया है, जिनके ईडी सीबीआई के नोटिस वापस लिए गए।
हम्म
इसलिए संसद में तमाम बहाने बनाकर संसद को परेशान किया जा रहा है।
ठीक है, ठीक है, आप हाँ
नीट के एग्जाम पर मैं अंतिम बात कहना चाहूंगा, नीट के एग्जाम पर क्या हुआ है? नीट के एग्जाम पर देश का एचआरडी मिनिस्टर संसद के अंदर खड़ा होकर झूठ बोलता है और तमाम झूठों को बचाया जाता है।
करोड़ों बच्चे उससे प्रभावित हुए, लेकिन सरकार ने नीट के एग्जाम में एक व्यक्ति जो आरएसएस से जुड़ा हुआ है, बीजेपी से जुड़ा हुआ है, उस चेयरमैन को नहीं हटाया। आज सवाल पूछे जा रहे हैं, आज देश भी सवाल पूछ रहा है, संसद भी सवाल पूछ रहा है।
ठीक है,
इसीलिए अग्निवीर पर झूठ बोला जा रहा है, इसीलिए माइक बंद किए जा रहे हैं। रोजगार के ऊपर जब बात होती है तो चार तरह के झूठे आंकड़े आते हैं। यही कारण है कि बजट के ऊपर इससे पहले सवाल नहीं पूछा जाता था। क्यों? क्योंकि एक अकेला सब पर भारी था। अब बजट के ऊपर सवाल पूछ रहे हैं लोग कि बताइए भाई कि कुर्सी बचाओ जो बजट था, कि कुर्सी बचाने के लिए जो आप बजट लेकर आए हैं, बाकी राज्यों ने क्या गुनाह किया था?
ठीक है आलोक जी, अब जवाब सुनिए, अगले राउंड के लिए रखिए कुछ। सुधांशु जी, दोनों का जवाब दीजिएगा। वो कह रहे हैं कि जो असल मुद्दे देश के हैं उसका जवाब देने से बचने के लिए कभी स्पीकर साहब आहत हो जाते हैं, कभी सभापति आहत हो जाते हैं, और असल सवाल आप लोग पूछने ही नहीं देना चाहते हैं।
देखिए, निन्यानबे के खुमार में डूबी ये तहरीर, और इन दोनों का मैं पॉइंट बाय पॉइंट जवाब देता हूं। इन्होंने बात शुरू की कि मोदी जी ने ये बोला वो बोला, जितने इन्होंने वक्तव्य दिए उसमें मोदी जी ने किसी का नाम नहीं लिया। उड़ता तीर खुद पकड़ लिया आपने। जिसे हिंदी में कहावत होती है, चोर की दाढ़ी में तिनका। मैं कैविएट लगा के बोल रहा हूं, किसी व्यक्ति के लिए नहीं बोल रहा हूं, मगर जो आपने बयान दिए, मोदी तेरी कब्र खुदेगी, नो इफ एंड बट, मर जा Modi, no if and but, Modi की मौत, नो इफ एंड बट। और सबसे बड़ी बात, जिन्होंने कहा था मोदी जी की बोटी बोटी काट डालूंगा, वो क्या थे? इनकी पार्टी में थे इमरान मसूद। अगले दिन राहुल गांधी गए प्रचार करने 2014 में, जाकर देख लीजिएगा, उनकी पार्टी के कैंडिडेट तब गए और सम्मान पूर्वक लाकर अपनी पार्टी में सांसद में ले आए। जो मोदी जी के बारे में बोला है, हमने बुरे से बुरे दौर में इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगा तभी किसी मौत की कामना नहीं की थी, और आपने नाम लेके बोला, कोई किंतु परंतु का कोई गुंजाइश ही नहीं रह गई। अब रही बात इनकी, इन्होंने पीडीए में कहा ए में अगड़ा भी है, तो समझ गए जब से पांडे जी आ गए हैं, पांडे जी आ गए हैं तो अगड़ा तो बोलना ही पड़ेगा। इसलिए कहते हैं वक्त के साथ बाएं दाएं बाएं दाएं जो बदलते हैं उनके नीतियों में स्थिरता नहीं रहती है। अब तीसरी बात उन्होंने कहा अराजकता की बात, तो मैं कहना चाहता हूं सलमान खुर्शीद का बयान क्या है कि बांग्लादेश जैसी स्थितियां आना चाहती हैं। छोटे मोटे नेता हैं क्या आपके विदेश मंत्री रहे, मणिशंकर अय्यर बाकायदा बोल रहे हैं, और तो और जाके चेक करिए, सीए आंदोलन के समय दिसंबर 2019 में सोनिया गांधी जी ने कहा कि एक ऐसा वक्त आता है कि बाहर निकलो और आर पार की लड़ाई लड़ो। याद करिए हर्ष मंदर ने कहा था कि हमें अब कोर्ट पर भी भरोसा नहीं है, सड़कों पर आकर लड़ाई लड़नी पड़ेगी, और राहुल गांधी ने भी वो बोला था। वहां से लेके और आज जो सलमान खुर्शीद और मणिशंकर अय्यर बोल रहे हैं, ये अराजकता फैलाने का और अराजकता का मैं एक और उदाहरण बताता हूं। अभी इन्होंने कहा था ना साढ़े आठ हजार खटाखट खटाखट एक लाख रुपए हर परिवार को देंगे। ये लोग किस ढंग से देश में फैलाना चाहते हैं आप ये बात समझिए। अभी बजट आया है, बजट में भारत की रेवेन्यू रिसिप्ट कितनी है? छब्बीस लाख अस्सी हजार करोड़, यानी सत्ताईस लाख करोड़ से कुल हमारी ज्यादा आमदनी नहीं है। और देश में परिवार कितने हैं? एक सौ चालीस करोड़ की आबादी में साढ़े चार से डिवाइड करिए इकतीस आता है, इकतीस करोड़ परिवार है, सबको एक एक लाख दे देंगे।
यानी 27 करोड़ की, लाख करोड़ की आबादी में 31 लाख करोड़ बांट देंगे। सोचिए ये लोग कौन से एजेंडा के थ्रू आकर देश में कौन सा वातावरण बनाना चाहते हैं, ये इनको पता होना चाहिए। और रही बात वक्फ बोर्ड पे, तो इनका दिल का दर्द मैं समझ सकता हूं। हिंदुस्तान में सरकार के बाद अगर सबसे ज्यादा जमीन किसी के पास है तो वक्फ बोर्ड के पास है, मगर वक्फ बोर्ड के आगे तो सजदे में निगाह रहे, तमाम होश खिरत पे बादशाह रहे, वो आप बोल कैसे सकते हैं। अब इनको एक और बात भी बताना चाहता हूं कि इन्होंने कहा कि डेमोक्रेसी की बात, तो मैं ईमानदारी से बताना चाहता हूं, जितनी डेमोक्रेटिक व्यवस्था आज की डेट में इतने मोदी जी के प्रति शब्दों का प्रयोग करके जलवाए जलाल से नेता घूम रहे हैं, आप लोगों को क्या हम लोगों की पीढ़ी को भी नहीं ध्यान है, केवल इतना बोलने पे कि इंदिरा गांधी की सरकार हटा दी जानी चाहिए, आप जेल में जा सकते थे और बेल के लिए अप्लाई नहीं कर सकते थे, कोर्ट में आप जा नहीं सकते थे, वो लोग आज आके इस बात का ज्ञान देते हैं। और मैं दूसरी बात नीट के ऊपर, तो नीट पर तो सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया है, आप सुप्रीम कोर्ट से ऊपर अपना ज्ञान रखते हैं तो आप अपना बोल दीजिए। तीसरी बात इन्होंने कहा कंपनियों के ऊपर, तो मैं बिल्कुल मैं कहना चाहता हूं, मुझे समझ में नहीं आता है कि भारत की हर कंपनी के लिए इनके दिल में क्यों हिकारत होती। कहते थे एचएल डूब गया, एलआईसी डूब गया, एसबीआई डूब गया। पिछले साल कहते थे ना, जाके चेक करिए, एलआईसी ने सत्रह हजार करोड़ का प्रॉफिट दर्ज किया है पिछली तिमाही में, ऑल टाइम हाई है। एसबीआई ने इक्कीस हजार करोड़ का प्रॉफिट दर्ज किया है, जो प्राइवेट और पीएसयू मिला के ऑल टाइम हाई, रिलायंस से ज्यादा उसका प्रॉफिट है। एचएएल ने पिछले साल का रेवेन्यू उनतीस हजार करोड़ रुपए है, जो ऑल टाइम हाई है और अस्सी हजार करोड़ का पाइपलाइन में है। तो मुझे समझ में नहीं आता है, प्राइवेट कंपनी हो या आ, सरकारी कंपनी हो, सिर्फ विदेशी कंपनी खिलाफ रहते, देसी कंपनी खिलाफ है, और विदेशी के साथ ये बताइए, यूनियन कार्बाइड के साथ कौन खड़ा था? कांग्रेस। बोफोर्स के साथ कौन खड़ा था? कांग्रेस। अगस्ता वेस्टलैंड के साथ कौन खड़ा था? कांग्रेस। और बताइए हिंडनबर्ग के साथ कौन खड़ा? कांग्रेस। बीबीसी के साथ कौन खड़ा? कांग्रेस। किसने सद्दाम हुसैन से पैसा लिया वोल्कर रिपोर्ट में? कांग्रेस ने। केजीबी के हिसाब से अगर मित्रों के आर्काइव केजी वन पार्ट टू के हिसाब से किसने पैसे लिए? कांग्रेस ने। मेरे भाई, विदेशी कंपनी के खिलाफ बोलते हुए आज तक नहीं देखा कोई विदेशी कंपनी के खिलाफ। स्वदेशी आंदोलन भी हम ही चलाते हैं। और अंत में मैं कहूंगा, एक अकेला सब पे भारी पे तो एक अकेला तो 240 लेके आया, आप सब मिलके 240 नहीं ला पाए। आप आकर चवालीस, बावन और निन्यानबे पे रुक गए हैं।
अरे, अरे।
तो जो मैंने संसद में कहा था, दोबारा कह देना चाहता हूं उस एक अकेले की तरफ से, यानी मोदी जी की तरफ से, कि दरिया का सारा नशा उतरता चला गया, तू मुझे डुबाता रहा और मैं उभरता चला गया। और मंजिल समझ के बैठ गए जिस पे चंद लोग, मंजिल क्या थी? चवालीस, बावन, निन्यानबे। मंजिल समझ के बैठ गए जिस पे चंद लोग, मैं ऐसे कितने ही रास्तों से गुजरता चला गया।